महंगा dollar मतलब महंगाई, महंगाई का मतलब ऊंचे interest rates, ऊंचे interest rates का मतलब ना होने के बराबर इकोनॉमिक ग्रोथ, ना इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब हमारे जेबों में कम पैसे, कम पैसों का मतलब कम सेविंग्स, कम सेविंग्स का मतलब कम इन्वेस्टमेंट्स और कम इन्वेस्टमेंट्स का मतलब स्टॉक्स, रियल एस्टेट या कोई भी और दूसरी एसेट क्लास का ना बढ़ना। इन सब का मतलब ये है कि जो dollar की रीसेंट तेज़ी हुई है उसको ठीक से समझना पड़ेगा। सिर्फ पाकिस्तानी एंगल में नहीं, वो तो हमें पता है, ग्लोबल एंगल से। तो करते कुछ यूं हैं कि इसको तीन हिस्सों में तोड़ देते हैं। ज़रा सा बैकग्राउंड, dollar का इंटरनेशनल मार्केट में एंगल और आखिर में इन सब को एक साथ देखना कैसे है।
बैंक में dollar बेकाबू हो गया। कारोबार के दौरान dollar दो रुपए बाईस पैसे महंगा हो।
बैंक में dollar का भाव तीन रुपए उनासी पैसे कम हुआ है।
Dollar के मुकाबले में रुपए को तारीख का बदतरीन झटका।
अगर आप सिर्फ पंद्रह मिनट हेडलाइन न्यूज़ सुनते हैं तो आपको ये तो पता होगा कि हमारा रुपया पिछले कुछ दिनों से काफ़ी प्रेशर में था। अप्रैल 2020 में जहां एक dollar एक सौ अस्सी रुपये का हुआ करता था, वो कुछ दिनों पहले 240 से भी ज़्यादा हो गया था। सारा मीडिया, सारे anchors, financial markets, investors confuse थे कि अगर हर साल पाँच से सात परसेंट रुपया डिप्रिशिएट हो ही रहा था तो 2018 जैसी करेंसी डेप्रिसिएशन एक साथ कैसे हो गई। कहते हैं उस वक्त रुपए की कदर आर्टिफिशियली रोकी गई थी और 2022 में ऐसा कुछ नहीं था। And same old reasons, import बहुत ज़्यादा हैं, एक्सपोर्ट कम बढ़ रहे हैं, डेट की रीपेमेंट करनी है वगैरह वगैरह। और ये कि एक बार आईएमएफ के डॉलर्स Pakistan को मिल जाएंगे तो ये सारा मसला सॉल्व हो जाएगा। और कुछ हद तक ऐसा हुआ भी। जैसे ही पाकिस्तानी बैंक्स और एक्सचेंज कंपनीज को ये कंफर्म हुआ कि वाकई पैसे अगस्त में मिल जाएंगे तो dollar कमज़ोर होना शुरू हो गया। अब कॉन्फिडेंस इतना बढ़ गया है कि लोग कहते हैं कि शायद करेंसी जहां से शुरू हुई थी वहीं वापस चली जाए, यानी एक सौ अस्सी रुपये का dollar. बट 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 क्या dollar वाकई एक सौ अस्सी रुपये का हो जाएगा? कहीं लास्ट तीन चार पाँच महीनों में कुछ ऐसी चेंजेस दुनिया में तो नहीं आई हैं कि ऐसा होना मुश्किल हो। Let's see. हमें लगता है कि हर मुल्क अपनों में मस्त है, पर दरअसल दुनिया आज बहुत ही इंटरकनेक्टेड है। इसको इस तरह समझें जैसे सारी दुनिया एक अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स है, दो सौ फ्लैट्स हैं और हर फ्लैट एक मुल्क को रिप्रेजेंट करता है। कुछ फ्लैट्स बहुत बड़े, कुशादा, फैंसी हैं लाइक वेस्टर्न कंट्रीज़, और कुछ फ्लैट्स बहुत बेसिक हैं लाइक Pakistan. लेकिन अगर एक फ्लैट में कुछ बड़ा चेंज आ जाए तो दूसरे मुल्कों में चीज़ें हिल जाती हैं। और आज एक मुल्क में नहीं, बहुत सारे मुल्क में बहुत सारी चीज़ें एक साथ हिल रही हैं, जैसे कि inflation. Inflation को समझना थोड़ा मुश्किल लग सकता है, बट उसकी इम्प्लीकेशन को समझना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ज़्यादा inflation का मतलब करेंसी की वैल्यू का नीचे गिरना है।
इसको रोकने के लिए मुल्क अपने interest rates बढ़ाते हैं और ज़्यादा इंटरेस्ट रेट का मतलब कम स्पेंडिंग्स या ज़्यादा सेविंग्स। बैंकों में रख देंगे ना पैसे, क्या ज़रूरत है रिस्क लेने की। और अगर इंटरेस्ट रेट किसी ऐसे मुल्क में बढ़ जाएं जिसकी करेंसी के ऊपर पूरी दुनिया का फाइनेंशियल सिस्टम चलता है, तो मसला बहुत बड़ा और प्रोलॉन्ग्ड हो सकता है। यह है यूएसए का लास्ट 50 साल का inflation ट्रेंड। अब नज़र डालें जून 2022 के नंबर पर। ऐसा inflation का नंबर लगभग 40 साल के बाद नज़र आया यूएस में। और क्योंकि दुनिया का सारा सिस्टम डॉलर पे चलता है, ना सिर्फ यूएस में रहने वाले बल्कि दुनिया का हर fund manager, wealth manager, trader इस वक्त सब कुछ बेच के यूएस डॉलर में अपनी करेंसी को स्विच कर रहा है। And this switch is increasing US dollars demand versus all the other currencies. आज यूएस में चार साल के बाद पहली बार तीन परसेंट इंटरेस्ट से ज़्यादा मिल रहा है। ग्लोबल फाइनेंशियल एनालिस्ट को लगता है कि ये तीन शायद चार या पाँच हो जाए, और जब सारे पैसे यूएस डॉलर में कन्वर्ट हो जाएंगे तो किसी भी दूसरे मुल्क की करेंसी कैसे स्ट्रांग हो सकती है। और ये मसला सिर्फ इंडिया, बांग्लादेश या आसपास के मुल्कों में नहीं हो रहा है। कुछ दिनों पहले euro one is to one के पैग पे पहुंच गया था against the dollar. Now back to Pakistan. आज तक जो रुपए की कदर गिर रही थी वो हमारे कारनामों का नतीजा थी, यानी हद से ज़्यादा imports, negligible exports, debt repayment. But अब दुनिया में डॉलर का स्ट्रांग होना हमारे लिए मुश्किलें पैदा कर रहा है। अगर डॉलर इसी तरह स्ट्रांग होता रहा, यानी यूएस के इंटरेस्ट रेट इसी तरह बढ़ते रहे, तो Pakistan को अपने रुपए की कदर को सिर्फ मेंटेन करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ेंगे, which is bad, really really bad. Unfortunately हम उस वक्त क्राइसिस से निकल रहे हैं जब दुनिया में inflation क्राइसिस पीक कर रहा है। सो पाकिस्तानी रुपए पर एक holistic व्यू बनाने के लिए अब Pakistan से ज़रा बाहर देखना ज़रूरी हो गया है। अगर आपको पाकिस्तानी rupee पर कोई सेंसिबल व्यू बनाना है तो ऑयल एंड गैस या खाने पीने की इंटरनेशनल प्राइसेस को फॉलो करना शुरू कर दें। अगर ये प्राइसेस नीचे आती रहीं तो दुनिया का inflation कम होता रहेगा और उनको इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाने पड़ेंगे। जब वहाँ इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ेंगे तो डॉलर की डिमांड गिरना शुरू हो जाएगी। एंड जब ऐसा होगा और हमारी लोकल मुश्किलें कदरे बेहतर हो चुकी होंगी, तब जाकर Pakistan का रुपया अपनी जगह संभाल पाएगा। अगर आपको डॉलर को देखने का ये नज़रिया पसंद आया हो, so please like this video.